नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। कैसे हैं आप सभी? हम आशा करते हैं कि भगवान राम की कृपा से आप सब स्वस्थ होंगे और बहुत अच्छे होंगे। आपको बता दिया जाए, जैसे कि Ayodhya में इसमें प्राण प्रतिष्ठा हो चुकी है, तो बहुत से लोगों ने हमसे पूछा कि ये बताइए किस प्रकार हम Ayodhya में दर्शन पा सकते हैं या उसका समय क्या है। हम हर एक ही चीज़ बताएंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं video भगवान श्री राम के नाम को लेकर के बोले जय श्री राम। आपको बता दिया जाए जैसे कि 22 तारीख को Ayodhya में प्राण प्रतिष्ठा हो चुकी है और आम जनता के लिए 23 तारीख से ही जो है वहाँ के द्वार खुल गए हैं कि आप यहाँ आकर के दर्शन कर सकते हैं। आपको बता दिया जाए कि भगवान राम का जो ये मूर्ति है बहुत अलौकिक बनाई गई है और इसमें आप न केवल एक ही श्री राम के दर्शन नहीं, भगवान के दसों अवतारों के जो दर्शन हैं जो भगवान ने लिए हैं उनके दर्शन, और इसके अलावा जो है जो भगवान लेने वाले नए अवतार उनके दर्शन भी आपको यहाँ पे होंगे। आपको पता है भगवान राम जो है विष्णु भगवान का एक अवतार है जिसको हम यहाँ पूजते हैं। आपको बता दिया जाए, हम आपको बताते हैं तो तो प्रसाद बताते हैं, प्रसाद का आपको कहाँ मिलेगा। तो आपको बता दें प्रसाद की बात करें तो प्रसाद जो है वो Ayodhya में जहाँ मंदिर बना है उसके निकट ही आपको वहाँ मिल जाएगा और वहीं पे आपको प्रसाद है इत्यादि चीज़ें वहाँ पर जो है मिल जाएंगी। जैसे कि आप देख सकते हैं इस समय वहाँ पे आपको हर चीज़ मिल जाएगी और वहाँ पर जय श्री राम के बहुत नारे लगते हैं, जैसा कि आप उसमें हम दिखा रहे हैं आपको। आपको बता दिया जाए Ayodhya में इसके बाद खुलने का समय बताते हैं। मंदिर खुलने का समय जो है वो है सुबह सात बजे से ग्यारह बजे तक का, और इसके अलावा जो है शाम को खुलता है दो बजे से लेकर के सात बजे तक का। इस बीच जो ग्यारह से दो बजे का समय होता है उस बीच भगवान का शयन का समय रखा गया है और उसके बाद सात बजे के बाद जो है वहाँ पे भव्य आरती होती है, वहाँ पे आरती की जाती है। अगर आपको सरयू स्नान करना है तो आप जो है पहले जा सकते हैं वहाँ पर। सरयू स्नान करने के बाद आप हनुमानगढ़ी का दर्शन कीजिए और भगवान राम का दर्शन कीजिए आकर के आप यहाँ पे। बाकी मंदिरों का खुलने का समय अगर आपको बता दिया जाए तो बाकी मंदिरों का खुलने का समय जो है जैसा था वैसे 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 ही है यहाँ पे। और इसके अगर बात बात करते हैं जो लोगों का प्रश्न आया है वो ये आया है कि क्या वहाँ पे अभी भगवान के जो है वो भोग और मिष्ठान या फूल तय चढ़ते हैं नहीं चढ़ते हैं। तो देखिए पुराने जो रामलला की मूर्ति थी उसमें जो है अभी जो है वहाँ पे चढ़ रहा है। बाकी जो नई वाले में है इसमें थोड़ा सा बैरियर लगाया गया हुआ है अभी अभी, लेकिन ये है कि शायद खोल दिया जाएगा बैरियर, क्योंकि ये चीज़ मैं आपसे कहूँगा कि आप जब वहाँ जाएँ तो एक बार वहाँ पे जो प्रशासन जिस प्रकार से है वहाँ से उनसे कंफर्म कर ले कि क्या वहाँ पर ये सब कुछ हो रहा है या नहीं हो पा रहा है। है बाकी पुराने रामलला की मूर्ति और जो ये नए रामलला की मूर्ति है वो एक ही साथ इस समय विराजमान है, तो आप जाकर वहाँ दर्शन कर सकते हैं। इसके अलावा बता दिया जाए कि आप और कहाँ कहाँ Ayodhya में जाके घूम सकते हैं। और अगर आप जाते हैं तो Ayodhya में आप जाएँ तो वहाँ पर जो है सरयू स्नान तो आप करेंगे ही, उसके बाद लता चौक वहाँ पर है, राम जी की पैड़ी है, राम जी की पैड़ी भी आप जा सकते हैं। इसके अलावा अगर बात किया जाए तो वहीं पर जो है हनुमानगढ़ी बना है, हनुमानगढ़ी जाएंगे आप, हनुमानगढ़ी मैंने आपको भी दिखाई दिया है पहले से, हनुमानगढ़ी बहुत ही खूबसूरत बना हुआ वहाँ पे है, तो वहाँ पे आप जा सकते हैं। और इसके अलावा हमारे भगवान श्री राम जी का तो धाम है ही वहाँ पे, वहाँ जा सकते हैं आप घूमने के लिए। इसके अलावा वहाँ पे बहुत से अच्छी अच्छी चीज़ें वहाँ पे बनी हुई हैं, तो आप वहाँ जाकर करके जो है अपना पूरा समय जो है वहाँ व्यतीत कर सकते हैं और भगवान राम के बारे में काफ़ी कुछ चीज़ें वहाँ पे जान सकते हैं।
हाँ, इसके अलावा बता दिया जाए, अगर आप एक दिन में घूमना चाहते हैं तो एक दिन में घूमने के लिए आपके पास जो है सरयू का तट हो गया, लता मंगेशकर चौक हो गई, हनुमानगढ़ी हो गई और हमारे प्रभु श्री राम का भव्य धाम जिसे हम Ayodhya का धाम कहते हैं, आप वहाँ जा सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और कमेंट में लिखिएगा जय जय श्री राम, जय श्री हनुमान।